Hi my beautiful people, आप सभी लोगों को नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, आदाब। आई होप आप सब लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और बहुत ज़्यादा खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी को ला रहे होंगे। तो गाइज आज का जो वीडियो होने वाला है वो इस टॉपिक पे होने वाला है कि आपके नसीब में क्या लिखा है, ठीक है। एक्चुअल में आपके नसीब में क्या लिखा है, क्या होने वाला है, सब कुछ बताऊंगी आज के वीडियो में, ठीक है। आगे क्या होने वाला है आपकी ज़िंदगी के अंदर। तो यहाँ पे जल्दी से चूज कर लीजिए पाइल नंबर वन और पाइल नंबर टू, यानी कि सन या फिर व्हील ऑफ फॉर्च्यून। इन दोनों कार्ड्स में से अच्छे से देख लीजिए, जो कार्ड आपको बहुत ज़्यादा फैसिनेटेट कर रहा है, बहुत ज़्यादा ना अम, एकदम मतलब ऐसे कर रहा है ना कि हाँ मुझे ये चूज़ कर लेना चाहिए, आप वो चूज़ कर लीजिए कार्ड, ठीक है। ये देखिए, ओके एंड uh, शुरू करते हैं फिर हम लोग। तो यहाँ पे हमारे पास पाइल नंबर वन है सन, और सन से हम लोग शुरू करते हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून को मैं साइड में रख देती हूँ। ओके, तो आज हम लोग इंडियन uh, सेक्रेड नहीं यूज करेंगे बिकॉज इनमें से ही हमने कार्ड्स चूज किए हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। Okay, hi my beautiful pile number one. तो जिन लोगों ने सन का कार्ड चूज किया है, चलिए देख लेते हैं आप लोगों के लिए क्या कार्ड्स निकलने वाले हैं। Hope for the best. Please मन में गायत्री मंत्र का जाप जरूर करें। ओके गाइस, सर्दी इतनी है ना, मतलब कार्ड शफल नहीं होते हैं, लाइक हाँ <laughs> winters are my favourite but still ठंड इतनी ज्यादा है कि आ, हर चीज फेल हो गई है। प्लीज मुझे बताइएगा कि आप लोगों की तरफ कितना टेम्परेचर अभी चल रहा है, हाल ही में कितना ज्यादा टेम्प, कितना टेम्परेचर चल रहा है। ओके चलिए चेक इन करते हैं। मेरे यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो सिर्फ दो डिग्री है। अब देख लीजिए आप लोग, ठीक है, सिर्फ दो डिग्री, सोच के देखिए। <laughs> ओके, और अगर आप लोगों को पीछे से लियो की आवाज़ आ रही हो तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी भाई, उसको ना उसका खाने का समय हो गया है और उसको कोई खाना नहीं दे रहा है बिकॉज एज अ पनिशमेंट, क्योंकि उसने घर का वास तोड़ दिया था और इसे सिखाना ज़रूरी है कि पनिशमेंट भी कोई चीज़ होती है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पाइल नंबर वन, जिन लोगों ने सन का कार्ड चूज़ किया था, आप लोगों के लिए क्या कार्ड्स आए हैं। पहले the rainbow reviver, silver waterfall and the sexual freedom. Okay, क्या लिखा है आपकी किस्मत में? प्यार को लेकर के तो भाई नैया काफ़ी ज़्यादा डूबी हुई सी मुझे फील हो रही है। बहुत ज़्यादा टेंशन, बहुत ज़्यादा फिक्र है आपको अपने करियर, अपने लव की, लव लाइफ को लेकर के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। हो सकता है आप लोग सेम जेंडर सेक्स भी हो सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पे क्या फील हो रही है ना कि कहीं ना कहीं आप एक तरीके की आ, जब आप इस रिलेशनशिप में, आप चाहे इस रिलेशनशिप में हैं या नहीं है, ठीक है, सब लोगों के लिए आज की रीडिंग, तो बहुत सारे ग्रुप ऑफ पीपल मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं बाय दीज थ्री कार्ड्स। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगी कि चाहे आप इस रिलेशनशिप में हैं या नहीं है, आपको एक तरीके की ना घुटन सी फील होती है कई बार, और ये घुटन सी ऐसे होती है कि यार जितना कर लो उतना कम है इस रिलेशन के अंदर, जितना करो उतना कम है, जितना मैं देने की कोशिश करती हूँ उतना ही मुझे कम रिसीव होता है, तो ये तो चीज़ गलत है ना मेरे साथ में, और एक्चुअल में गलत है ये चीज़, ठीक है। तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। दूसरा ये कि आप इस रिलेशनशिप को एकदम मतलब बड़ा बनाना चाहते हो, एकदम मतलब कमाल का बनाना चाहते हो, आगे बहुत सारे आपने सपने देख रखे हैं इस रिलेशन को लेकर के, लेकिन बात हर वक्त एक ही जगह पे आकर रुक जाती है कि भाई घर वाले नहीं मानेंगे, वो ऐसे कर देंगे, वो वैसे कर देंगे, और चीज़ें वहीं की वहीं थम जाती हैं, ठीक है। आप किसी तरीके का कोई डिसीजन नहीं ले पाते और आपका पर्सन हमेशा डरता रह जाता है, और ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है, ओके। दूसरी चीज़ मुझे लग रही है, या तो आप लोग ऐसे पर्सन के साथ इन कॉन्टेक्ट हो जो कि आपको प्रायोरिटी नहीं एज ए चॉइस समझता है, ठीक है। वो बंदा और भी बहुत सारे लोगों के साथ फ्लर्ट करता है by this sexual freedom card. हो सकता है कि आप दोनों के बीच में एक तरीके का जो है फिजिकल बॉन्ड भी क्रिएटेड हो, ठीक है, जो कि आप क्रिएट नहीं करना चाहते थे बट आपको क्रिएट करना पड़ा। फिर भी आप इस रिलेशन के अंदर एकदम मतलब गिवर रहे हो। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप अपने कार्मिक के साथ में जो है इन दिनों बहुत ज़्यादा आप आपके बहुत सारे रिलेशन रहे हैं, मैं ये भी बता देती हूँ आप लोगों को, ठीक है। और आप अपने किसी कार्मिक पर्सन के साथ में, ये आपका कार्मिक सोलमेट भी हो सकता है और ये आपका सिंपल कार्मिक भी हो सकता है, ओके। उससे आप डील कर रहे हो और आप फिर भी चाहते हो, आपको कहीं ना कहीं पता है, मुझे ऐसा भी लग रहा है हो सकता है आप लोगों ने रीडिंग ली हो या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको मन में ही पता है कि हाँ भाई ये बंदा ना कहीं ना कहीं मेरा कार्मिक है और ये चीज़ आपको कहीं ना कहीं पता है, बट स्टिल स्टिल आप लोग ना आ, चाहते हो कि ये रिलेशन लॉन्ग जाए, आगे और बढ़े, ठीक है। तो मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, अगर आप लोगों का बंदा जो है कार्मिक है तो ये रिश्ता आगे इतना ज़्यादा फैसिनेटेट नहीं होने वाला है, इतना आगे नहीं बढ़ने वाला है जितना आप लोग सोच रहे हो, ठीक है। बाकी और कार्ड्स हम लोग निकाल के देखेंगे ही कि आखिरकार और ये क्या चाहता है बंदा, ठीक है। फिर हम लोग थोड़ा सा करियर देखेंगे। मैंने ये एक तरीके का ना टेस्ट करके देखा है, ये रीडिंग आप लोगों को कितनी पसंद आती है। अगर आप लोगों को और पसंद आई डेफिनेटली मैं इसका और अच्छे से डिटेल पार्ट लेकर आऊंगी, okay. Hmm again see the same card. बंदा कर्मा वाटर से निकल के नॉर्मल वाटर की तरफ बढ़ना चाहता है। गाइज मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, अगर आप अपने कार्मिक से डील कर रहे हो, ठीक है, कार्मिक सोलमेट है तो फिर भी एक बार कर्मा हम लोग सोच सकते हैं कि खत्म हो जाएगा, लेकिन अगर आपका एकदम प्योर कार्मिक है ना तो ये इस बंदे के साथ आपका कर्मा कंप्लीट कभी नहीं होगा। ये बंदा बार बार इन एंड आउट करता रहेगा आपकी जिंदगी में, आप परेशान हो जाओगे, ठीक है। तो मेरी आपको ये सलाह है कि आपको इस पर्सन से किनारा कर लेना चाहिए, ठीक है। तो इस रिलेशन का अभी पाइल नंबर वन जिस भी रिलेशन में आप हो, इस रिलेशन का मुझे एज सच कोई खास फ्यूचर नहीं दिख रहा है, बट फॉर दोज पीपल जिनको पता है कि हाँ ये बंदा मेरा कार्मिक है, ओके। चलिए अब आपका थोड़ा सा करियर देख लेते हैं, क्या लिखा है आपके भाग्य में फॉर करियर। ओके, वाओ, बहुत सारे कार्ड्स आए हैं। हम्म, ठीक है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप, अ, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हो, ठीक है, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो और बहुत सारे, अ, मतलब काफ़ी ज़्यादा आपने ना पेपर क्लियर करने की कोशिश करिए बट क्लियर हो नहीं पा रहे हैं। आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो इस चीज़ को सोच करके कि यार पेपर क्लियर नहीं हो रहे हैं, मेरा गवर्नमेंट एग्जाम, अ, मतलब क्लियर होगा भी क्या, मेरी गवर्नमेंट जॉब लगेगी भी या नहीं। तो मैं आप लोगों को बता दूं आपकी गवर्नमेंट जॉब ज़रूर लगेगी, आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है, लेकिन गाइज आप लोगों की गवर्नमेंट जॉब ज़रूर लगेगी, ओके। इसमें किसी तरीके की कोई दो राह नहीं है कि आपके भाग्य में ये चीज़ तो ज़रूर लिखी है कि हाँ आपकी गवर्नमेंट जॉब ज़रूर लगेगी। और मुझे लग रहा है within a one year, within a one year आप लोगों की जो है गवर्नमेंट जॉब लगने वाली है, ठीक है। और ये गवर्नमेंट जॉब आपकी जहां पे लगेगी, मुझे लग रहा है वर्क प्लेस पे आपको कोई बंदा जरूर मिलेगा जो कि आपका एक्चुअल में सोलमेट होगा, जो कि आपका एक्चुअल में पर्सन होगा, ओके। और ये पर्सन ना आपको मतलब बहुत ज्यादा ताक झांक कर सकता है <laughs> ओके, ताक झांक इन सेंस बहुत ज्यादा स्पाई करेगा इधर उधर, मतलब आपको स्टॉक करेगा, तब जाकर के आपके साथ इन रिलेशन आएगा, बिकॉज ये पर्सन भी मुझे कहीं ना कहीं हार्ट ब्रेकिंग वाली कंडीशन इस बंदे के साथ भी हो रखी होगी, ठीक है, ऐसा भी होगा आप लोगों के साथ में। सो गाइज ओवरऑल अभी अगर मैं आप लोगों की सौ बातों की एक बात अगर पूरे सार में एक बार की रीडिंग बताने की कोशिश करूं तो यहाँ पे कार्ड्स यही बोल रहे हैं कि अभी आप लोग जिस पर्सन के साथ इन रिलेशन हो, अगर वो आपकी कदर नहीं करता है, आपको प्रायोरिटी नहीं एज ए चॉइस समझता है, आपको समय नहीं देता है, आपका ख्याल नहीं रखता है, पैम्पर नहीं करता है, आपके एक्सपेक्टेशंस पे खरा नहीं उतर पाता है, अगर उसकी कोई जेन्युइन प्रॉब्लम है तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम ना होते हुए भी सिर्फ उसे एक फिजिकल अट्रैक्शन ही नीडेड है और कुछ नहीं है, तो गाइज आप लोग एक गलत रिलेशन के अंदर हो। आज की ये जो वीडियो है बहुत कम लोगों से रेजोनेट होगी, लेकिन जिन लोगों से रेजोनेट होने वाली है ना, उन लोगों को सच में सीख मिलेगी और सीख मिलने भी चाहिए, बिकॉज आप लोग एक गलत पर्सन के साथ में हो, ओके। तो, अम, इस कार्मिक के साथ आपका कोई कांटेक्ट मुझे नहीं लग रहा है आपके आगे चलने वाले भाग्य के अंदर। और अगर हम करियर को लेकर के देखें तो मुझे लग रहा है कि आपको करियर में ना आगे बहुत ज़्यादा सफलता मिलने वाली है, आपको एक गवर्नमेंट जॉब भी लग सकती है, ठीक है, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी और आपका जो वर्क प्लेस होगा वहां पे आपको आपका जो जीवन साथी है वो मिलेगा, ठीक है। चलिए कुछ इन कार्ड्स में से भी देख लेते हैं आप लोगों के लिए message from the divine. Okay, हमारे पास है सी मैंने बोला था ना a personal issue reaches resolution, यानी कि ये जो आपका गवर्नमेंट जॉब वाला किस्सा है ना ये कंप्लीट होगा and a new start is coming. See मैंने कहा था ना एक नया जो है, एक नया स्टार्ट जो है आपकी जिंदगी में आएगा, ये ही लिखा है आपके भाग्य में। Okay so guys this is all about today's reading. I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मैं इस वीडियो का पार्ट टू लेकर आऊंगी जिसके अंदर हम और सारी चीज़ों के अंदर और ज़िंदगी के जो पहलू है उनके ऊपर बात करेंगे, ठीक है। अपना अपना ध्यान रखिएगा और किसी भी तरीके की PERSONAL PAID READINGS सेशन लेने के लिए आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, बिकॉज अभी Christmas offer चल रहा है उन व्हाट्सएप रीडिंग्स, ठीक है। अपना अपना ध्यान रखें, बहुत सारी पॉजिटिविटी के साथ अपने दिन की शुरुआत करें। Bye bye. Hi my beautiful pile number two. तो जिन लोगों ने व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड चूज किया था, चलिए देख लेते हैं आप लोगों के भाग्य में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। ओके चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम प्यार मोहब्बत में देख लेते हैं क्या हो रहा है और आगे क्या होने वाला है, ठीक है। I am using my these beautiful deck. Okay okay जी, bottom of the deck, soulmates, wow butterfly, I just love this card, है ना। ओके जी चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे पास है यहाँ पे ओके चिवलरी, डिवाइन फेमिनिन, मैं समझ ही गई थी, and the creativity. Okay so जिन लोगों ने भी pile number two wheel of fortune का कार्ड चूज किया है, आप लोग higher level of soulmate connection में हो या फिर आप लोग एक तरीके के ट्विन फ्लेम कनेक्शन में भी हो सकते हो, डीएम डीएफ भी हो सकते हो। आज जो ये वीडियो देख रहे हैं ना वो सारी की सारी डिवाइन फेमिनिन ही देख रही हैं। देख लो अब ये दोबारा से कंफर्मेशन आ गई <laughs> कि जो हमारे डीएम होते हैं वो ऐसे कोई वीडियोस नहीं देखते हैं, स्पिरिचुअलिटी से उनका दूर दूर तक कोई नाता नहीं होता है। हाँ उनके अंदर स्पिरिचुअलिटी ज़रूर बसती है, लेकिन आ, वो लोग किसी तरीके की स्पिरिचुअल वीडियोस या फिर किसी भी चीज़ का ना मतलब सहारा नहीं लेते हैं, उनको कोई नीड नहीं होती, बस भागे रहते हैं, भागे रहते हैं। इसलिए यहाँ पे देखो डिवाइन फेमिनिन का ही कार्ड आया है। ओके तो पाइल नंबर टू, आप लोग जो है एक तरीके की ऐसी जर्नी में हो जहाँ पर बहुत कुछ आपको क्रिएट करना पड़ रहा है, बहुत कुछ आपको बनाना पड़ रहा है। डेफिनेटली बनाना पड़ता ही है। जब आप डीएफ हो यानी डिवाइन फेमिनिन हो तो फॉर श्योर इस जर्नी को चलाने के लिए तो आपको ही सब कुछ करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप फर्टिलिटी हो, आप ग्रोथ हो। ओके, आपके अंदर एक तरीके से मतलब संसार का सार है कहीं ना कहीं, ठीक है, एक तरीके का स्रोत है आपके अंदर, तो वो चीज़ तो आपको खैर करनी ही पड़ेगी। तो अभी अभी आप जिस रिलेशन के अंदर हो ना वो आपका टीएफ रिलेशन हो सकता है या फिर higher level of soulmate connection हो सकता है आपका, और आप इस चीज़ को लेकर के अब बहुत ज़्यादा सतर्क हो गए हो। मतलब पहले आप रोया करते थे, झीका करते थे, आपको बुरा सा लगा करता था कि यार ये बंदा मेरी बातों को समझ नहीं रहा है, कुछ बोल नहीं रहा है, ये वो, मतलब बहुत ज़्यादा स्टॉक करना, बार बार पीछे भागना, ये सब चीज़ें आप करते थे। लेकिन इन दिनों एकदम शांत हो गए हो, खुश हो गए हो, अपने बारे में सोचते हो, प्यार से ज़िंदगी को बिताने की कोशिश करते हो, ठीक है। किसी तरीके का घमंड, किसी तरीके का कोई अहंकार नहीं है, किसी तरीके की कोई ग्रीड नहीं है, बस करना है, कुछ अच्छा क्रिएट करना है, बस ये आपके मन में रहता है। तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूं, आपके आगे भाग्य में लिखा हुआ है यूनियन, ठीक है। आप दोनों का जो है डिवाइन यूनियन जो है वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है। मैं आप लोगों को ये भी बता देती हूँ, बिकॉज व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड हो सकता है आप लोगों ने इसीलिए चूज़ किया हो, बिकॉज अंदर से आपको intuition है कि कुछ ना कुछ बहुत जल्द हमारे क्रिएट होने वाला है। तो गाइज यही आपके जो है भाग्य में लिखा हुआ है कि हाँ फॉर श्योर आपका जो है रीयूनियन होगा इस पर्सन के साथ। जो भी पर्सन आपका अभी नो कॉन्टेक्ट सिनेरियो में चल रहा है उसके साथ आपका जो है रीयूनियन ज़रूर होगा, ठीक है। चलिए ये दो कार्ड्स और देख लेते हैं। हमारे पास है यहाँ पे five of wands, okay, and then we have knight of swords. जो चीज़ मैंने आप लोगों को बोली थी कि रीयूनियन आप लोगों का होगा, लेकिन हो सकता है ये बंदा आए तो इसके साथ किसी तरीके की लड़ाई झगड़ी हो आपकी, झगड़ी <laughs> लड़ाई झगड़ा हो, ओके। तो किसी तरीके का लड़ाई झगड़ा हो सकता है इस पर्सन के साथ में, लेकिन हाँ ये बात ज़रूर है कि ये पर्सन आपको एक्चुअल में सॉरी बोलेगा, अपोलोजाइज फील कर, फील करेगा और आपको समझाने की कोशिश करेगा कि देखो मेरे साथ ये दिक्कत थी, मैं ऐसे था, मैं वैसे था, अब जा कर के मैं उस चीज़ को लेकर के ना आ, सही हुआ हूँ और मैं अब आया हूँ। लेकिन स्टार्टिंग में आने के बाद, यूनियन में आने के बाद एक बार लड़ाई ज़रूर होगी, फाइट ज़रूर होगी, ठीक है। और अगर मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूँ तो आप लोगों का नेक्स्ट फाइव मंथ्स और फाइव वीक्स में ना यूनियन होने वाला है, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइस। तो चलिए देख लेते हैं आपके करियर के लिए क्या कार्ड आता है। करियर में अभी क्या चल रहा है। वैसे तो मुझे लग रहा है काफ़ी कुछ क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हो, दैट मीन्स किसी तरीके के क्रिएटिव वर्क में हो आप लोग, और जहाँ पे आपको कहने वाली थी मैं कि जहाँ पे आपको ना बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है लोगों की वजह से, क्योंकि लोग काफ़ी ज़्यादा ना ऐसे होते हैं कि कोई कैसे चढ़ रहा है भाई, ठीक है। लेकिन फिर भी आप पूरी मेहनत के साथ लगे हुए हो, ठीक है, पूरी मेहनत के साथ लगे हुए हो। आपको ये है कि नहीं मुझे करके दिखाना है, मुझे अपने करियर को आगे ऊंचाइयों पर लेकर जाना है। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ एक चीज़ कि अगर आप हल्के से भी नेगेटिव हुए, चाहे आपके ऑफिस वर्कर्स हों, चाहे आपके कलीग्स हों, आपके जूनियर्स हों, आपके सीनियर्स हों, जो भी आपका वर्क प्लेस है, अगर आप थोड़े से भी नेगेटिव हुए ना तो चीज़ें खराब हो जाएंगी आपके करियर के अंदर। तो आपको उस चीज़ को बदलना चाहिए, ठीक है। किसी तरीके का आगे भाग्य में ना मुझे आपके साथ किसी तरीके का कोई घपला, कोई चीटिंग होती हुई मुझे नजर आ रही है ऑफिस में, या फिर आपका अगर कोई बिजनेस है तो उसके अंदर, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की ज़रूरत है, ओके। एक कार्ड और निकालते हैं हम लोग, जिसकी वजह से ना आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा।
और आपको ऐसा लगेगा जैसे कि मेरे हाथ से ना अपॉर्चुनिटीज जा रही हैं, लेकिन हमेशा याद रखना कि एक चीज़ बंद होती है ना तो दूसरी चीज़ स्टार्ट होती है और वो चीज़ स्टार्ट होती हुई मुझे नज़र आ रही है। हो सकता है आप लोग किसी तरीके का कोई न्यू बिजनेस शुरू करो या फिर न्यू कोई जॉब आप पकड़ने की कोशिश करो, कुछ भी न्यू क्रिएट होगा आपकी जो है बिजनेस में या फिर आपके करियर के अंदर, ठीक है। कुछ ना कुछ न्यू आपके पास क्रिएट होता हुआ मुझे नजर आ रहा है with this ace of wands card, okay. तो आपको थोड़ा सा ना इस चीटिंग से बच के रहना चाहिए, अदरवाइज सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगी, ठीक है। लेकिन हाँ, अबंडेंस हमेशा आपके पास रहेगा। आपके भाग्य में यही लिखा है कि अबंडेंस आपके पास जरूर रहेगा। और वैसे भी डिवाइन फेमिनिन के पास सब कुछ होता है। हमेशा अपने आप को इस चीज से आंकना कि डिवाइन फेमिनिन के पास सब कुछ होता है, डीएफ के पास सब कुछ होता है। ब्रह्मांड की वो ताकतें जो उसको खुद को पता नहीं होती हैं, ठीक है, एक तरीके से शक्ति स्वरूपा होती हैं वो, ओके। अब चाहे लड़के हों डीएफ उसमें या फिर लड़कियां हों, बात एक ही बराबर है, ओके। तो किसी चीज को कंपेयर ना करें। और गाइस <clears throat> ये थी आज की रीडिंग, आई होप आप लोगों को पसंद आई हो। मैंने ये एक तरीके का ना एक तरीके का मतलब कह लो ट्रायल लेके देखा है। अगर आप लोगों को ऐसे भाग्य के ऊपर रीडिंग्स बहुत ज़्यादा पसंद आई तो मैं आप लोगों से एक स्प्रेड जो है शेयर करूंगी और उसके अंदर डिटेल आपको अच्छे से बताऊंगी। एक एक छोटे छोटे एस्पेक्ट के बारे में हम लोग जानना चाहेंगे उसके अंदर और जानेंगे, ठीक है। तो यही थी आज की रीडिंग, आई होप आप लोगों को पसंद आए और आप लोग इसे एंजॉय करें और आप लोगों के साथ ऐसा ही सब कुछ हो, आमीन। अपना अपना ध्यान रखें। किसी भी तरीके की PERSONAL PAID READINGS सेशन लेने के लिए आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, बिकॉज अभी Christmas offer चल रहा है। तो चलिए अपना अपना ध्यान रखिएगा, बाय।